नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है और आप The Lallantop देख रहे हैं। भारत सरकार के अलग अलग मंत्रालयों का एयर इंडिया पर 300 करोड़ से भी ज़्यादा का बकाया सामने आया है। बकाया इतना ज़्यादा है कि केंद्र सरकार ने सब मंत्रालयों विभागों से कह दिया है कि अब एयर इंडिया से यात्रा करनी है तो पैसा दो, टिकट खरीदो, तब यात्रा करो। सरकार यात्रा का खर्च नहीं उठाएगी क्योंकि एयर इंडिया अब केंद्र सरकार के हाथ से निकलकर जा रही है Tata समूह के पास। और ये सब बकाये की जो जानकारी है वो कैसे मिली? Navy के रिटायर्ड अफसर Lokesh Batra द्वारा दायर की गई RTI के माध्यम से। अब इसमें एक और जानकारी नत्थी है। जानकारी ये कि सबसे अधिक उधारी में यात्रा विदेश मंत्रालय के खाते पर की गई है। थोड़ा बैकग्राउंड जानिए इस खबर का। साल 2009 से भारत सरकार के मंत्रालयों विभागों के अधिकारी सरकारी खर्च पर एयर इंडिया में यात्रा कर सकते थे। टिकट का खर्च बाद में एयर इंडिया और सरकार के बीच में सेटल होता था, लेकिन अब Tata ग्रुप ने एयर इंडिया की बिडिंग में उसको हासिल कर लिया है, तो सरकार ने सभी मंत्रालयों और विभागों से एयर इंडिया का बकाया तुरंत चुकाने को कहा है और ये बकाया है 302 करोड़ रुपए का। अब RTI की कहानी क्या है? Lokesh Batra ने 2 अप्रैल 2021 को RTI दायर की थी। इस RTI का जवाब उन्हें 14 अक्टूबर 2021 को मिला। काफी दिन बीत गया। एयर इंडिया ने कहा कि कोरोना वायरस की भयावह दूसरी लहर थी, इसलिए जवाब देने में इतना वक्त लगा। जवाब में दो अलग-अलग श्रेणी के लिए अलग-अलग बकाया राशि की जानकारी दी गई है। सबसे पहले VVIP है इसमें, दूसरा है विभागों, मंत्रालयों और एजेंसियों के अधिकारियों और कर्मचारियों के उड़ानों का। तो VVIP वाला सेक्शन पहले डिस्कस करते हैं। तो VVIP वाला जो सेक्शन है उसमें रक्षा मंत्रालय, डिफेंस मिनिस्ट्री, उनका लगभग छह करोड़ दस लाख रुपए का बकाया है। ये राष्ट्रपति की उड़ानों की बकाया राशि है। गृह मंत्रालय सात करोड़ दस लाख का बकाया है उनका। ये प्रधानमंत्री के साथ साथ कैबिनेट सेक्रेटरी के उड़ानों का बकाया इसमें शामिल है। विदेश मंत्रालय सबसे ज्यादा बकाया बीस करोड़ सैंतीस लाख का। अब इस लगभग जो बीस करोड़ सैंतीस लाख की राशि है इसमें से दस करोड़ बाईस लाख रुपए उपराष्ट्रपति की उड़ानों का खर्च है, सात करोड़ इक्कीस लाख रुपए अन्य देशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने का खर्च और लगभग तीन करोड़ रुपए विदेश के कुछ चंद गणमान्य लोगों के उड़ानों पर खर्च हुए थे। अब इस तीनों खर्चों को मिला दें तो मिला जुला कर तैंतीस करोड़, यानी VVIP उड़ानों पर तैंतीस करोड़ का खर्च। अब इसके अलावा भारत सरकार के अलग-अलग विभागों और इसमें दूतावास के अधिकारियों, सरकारी विभागों, एजेंसियों, लोकसभा सचिवालय, राज्यसभा सचिवालय आदि की कुल बकाया राशि है दो सौ अड़सठ करोड़ रुपए, लगभग दो सौ अड़सठ करोड़ रुपए। फिर से बता दें कि ये राशि इकतीस मार्च 2021 तक की है।
मतलब जब से है और तब तक की राशि है इकतीस मार्च 2021 तक की। वहीं बुधवार 27 अक्टूबर को वित्त मंत्रालय ने सभी मंत्रालयों, सरकारी विभागों और राज्यसभा, लोकसभा सचिवालय को एक चिट्ठी लिखी। बताया गया था कि Air India की विनिवेश प्रक्रिया चल रही है, डिसइन्वेस्टमेंट चल रहा है। ऐसे में Air India ने हवाई टिकटों की खरीद के लिए क्रेडिट सुविधा देना बंद कर दिया है। इसके अलावा चिट्ठी में लिखा गया था कि सभी मंत्रालयों, विभागों को Air India का बकाया तुरंत चुकाने का निर्देश दिया जाता है। Air India से हवाई टिकट अगले निर्देश तक नकद में खरीदे जा सकते हैं। बता दें कि Air India को Tata ग्रुप ने 8 अक्टूबर 2021 को खरीदा था। Air India को अपना बनाने के लिए Tata ने सबसे अधिक 18,000 करोड़ रुपए की बोली लगाई थी। बिडिंग में जीत गए और कहा जाता है कि सरकारी घाटे से लदी फदी Air India अब आ गई Tata के पास। ये खबर हमारे साथी प्रशांत ने लिखी थी। मैं सिद्धांत हूं, कैमरे के पीछे हैं दीपक। आप Lallantop देख रहे थे। शुक्रिया।